जब भी आप देश के बड़े बड़े सरकारी संस्थानों में जाते होंगे तो आपको बाहर में तिरंगा जंडा लहराते दिख जाता होगा सबी सरकारी संस्थानों पर यह जंडा रहता है चाहे वह रेलवे स्टेशन हो एयरपोर्ट हो या फिर यूनिवासिटी लेकिन अब धीड़े धीड़े प्रशित धार्मिक स्थल और परेटन स्थल के पास भी तिरंगा जंडा लगाने की बड़े तैयारिया चौल रही है आपको बता दे किसी कड़ी में बिहार के गया जिले के बोध गया में महा बोधी मंदिर के सामने चाराहे पर बने गुलंबर के पास असी फुट उचा तिरंगा चंडा लगाने के लिए कार योजना तैयार कर लिया गया है उमीद है कि साल अगस्त तक बोध गया में तिरंगा लहराने लगेगा या बिहार के लिए बहुत ही खुशी की बात है कि अब धार्मिक और साथ ही परेटन स्थल पर अपने भारत का तिरंगा लहरते देखने को मिलेगा दरसल बोध गया में अस्ति फिट उचा तिरंगा जंडा लगाने का प्रयास नगर परिसद बोध गया के बोड की बैठक द्वारा जिला प्रशासन को दिया गया है जिला प्रशासन से इस विकृति के बाद इसका काम तीजी से किया जाएगा उमीद जताई जारी है कि इस साल 15 अगस से पहले ही बोध गया में यह काम पूरा हो जाएगा इससे पूर्व पिछले साल बोध गया नगर परिसद के बोड के बैठक में महा बोधी मंदिर के सामने तिरंगा जंडा लगाने को लेकर प्रस्ताव लाए गया था पारित होने के बाद मंदिर के सामने गुलंबर में फांडेशन का काम भी पूरा कर लिया गया था लेकिन किसी तक्निकी वज़ा की कारण वह काम पिछले साल नहीं हो पाया था एक बार फिर नगर परिसाद बोध गया के बोड की बैठक में इस वर्ष इसे सर्वसमती से पारित किया गया है जिना प्रशासन से सहमती मिलने के बाद इस काम को पूरा किया जाएगा आपको बता दे कि गया में गया रेलवे स्टेशन पर एयरपोर्ट पर सेंट्रल उनिवर्सिटी के पास तिरंगा लगाया गया है अब बोध गया में इसे लगाने की तैयारी चल रही है यहाँ पर 80 फूट उचा पीलर लगाया जाएगा जिस पर 20 गुना 30 का तिरंगा जण लगाने के लिए फॉर्णेशन का काम पिछले साल पूरा हो चुका है इस बैस विक्रिती मिलते ही इसका काम शुरू हो जाएगा इस संबंध में बोध गया नगर पडिशत के कारेपालक पताधिकारी संतोस कुमार रजक ने बताया कि तीन माई को नगर पडिशत बोध गया के बोड की बैठट में तिरंगा जंडा लगाने का निर्ने लिया गया है इससे पूर्व भी तिरंगा जंडा लगाने को लेकर निर्ने लिया गया था उस समय फॉंडेशन का काम किया गया था इसका एस्टिमेट बनाकर हम लोग जिला प्रशासन को देंगे और स्प्रिकृ झाल झाल